हम हिंदुस्तानी फैमिलीज़ को परिवार के साथ चलना पसंद है और परिवार एक दो लोगों का नहीं होता, हमारे परिवार होते हैं बड़े और इसीलिए हमें चाहिए होती है 7-Seater. और 7-Seater की बात आएगी तो Honda BR-V भारतीय बाजार में मौजूद थी, मगर क्या हुआ समझते हैं और दिखाते हैं आपको कैसी है नई BR-V और हमें क्यों इतनी पसंद आ रही है और क्यों लगता है भारतीय परिवार के लिए यही बेस्ट ऑप्शन था और आएगा। मैं हूं आपका होस्ट अमित और आप देख रहे हैं Ask carguru. शुरुआत करें कैसी दिखती है और साथ साथ बात करेंगे क्या हुआ था Honda BR-V के साथ में। होंडा से जल्दबाजी हो गई, उन्होंने बहुत जल्दी भारतीय बाजार में BR-V लॉन्च कर दी। नतीजा, उस समय इंडियंस छोटी कारों पर ज़्यादा जोर दे रहे थे और BR-V उतने नंबर में बिक नहीं पाई। कंपनी ने बहुत जल्दी डिसीजन लिया और हटा दिया। उसके बाद भारतीय बाजार में बदलाव आए, आर्टिगा, इनोवा जैसी कारों ने धमाल मचाना शुरू कर दिया। यानी होंडा से जल्दबाजी में लिया हुआ डिसीजन उनके लिए घातक हो गया। अगर वो इंतजार करते तो इन दोनों के ऊपर इस कार को बेच पाते, यानी तब तक भारतीयों को BR-V ज़्यादा पसंद आ जाती, क्योंकि हम इंडियंस ओल्ड एंड गोल्ड पर बिलीव करते हैं। देखने में यहाँ पे LED हेडलैम्प, नीचे आपको LED फॉग लैम्प, इधर आपको DRLs और इंडिकेटर कन्वर्ट हो जाते हैं। क्रोम यहाँ से शुरू होता है और सीधे लोगों में मर्ज हो जाता है और यहाँ जाके खत्म हो जाता है एच टू एच। इस ग्रिल का क्या कहना, बहुत अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक और फिनिश के साथ है। नीचे और भी ज़्यादा बेहतर लगती है रेडिएटर ग्रिल और ये सिट प्लेट, कहना क्या। ओवरऑल ये स्टांस जो है वह काफ़ी अच्छा है। ऊपर से बोनट में भी जो ये कर्व दे रखे गए हैं ये इसके लुक्स को बेहतर बना रहे हैं। साइड प्रोफाइल में सबसे पहले तो समझते हैं एसयूवी है तो कर्व है, क्लैडिंग है, 16 इंच के alloy wheels हैं, ऊपर 215/60 प्रोफाइल्स के टायर हैं। अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है भाई साहब, बहुत अच्छी ग्राउंड क्लियरेंस है। होंडा ने अभी एलिवेट में बहुत शानदार 220 दी है और ये भी लगभग वही है। ऊपर से आपको body colour door handles, ORVM में ही इंडिकेटर्स आपको मिल जाते हैं। ग्लास एरिया भी अच्छा बड़ा है, बस क्रोम की लाइनिंग वाला जैसा सीन यहाँ पर नहीं है। ऊपर आपको क्लैडिंग मिल जाती है। अफसोस की बात है कि किसी भी तरह का सनरूफ का प्रोविज़न ही नहीं है। वैसे भी होंडा को सनरूफ से कोई बहुत लगाव नहीं है और ये बात उनकी कारों में हमें दिखती भी है। मैं ये कह सकता हूँ कि होंडा के लिए BR-V रियली अच्छा ऑप्शन है। साइज़ में भी यह बड़ी है और बहुत स्पेसियस भी है। हाँ, दिखाता हूँ आपको थर्ड रो भी इसकी। मैं आया हूँ Indonesia Motor Show, जहाँ से आपके लिए एक से एक बेहतरीन कंटेंट ला रहा हूँ। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन ऑन कीजिए, क्योंकि मैं वही कारें दिखाता हूँ जिनके भारतीयों को ज़रूरत नज़र आए, यानी इंडियंस के लिए काम की है तो दिखाऊंगा, वरना जाने दीजिए। जी हाँ, ये वही BRV है जिसे इंडिया में एक समय लोगों ने उतना प्यार नहीं दिया जितना अब प्यार करने लगे हैं, इसीलिए आपको दिखा रहा हूँ। ऊपर shark fin antenna, minor सा spoiler, high mount stop lamp, ये वाशर जेट, सैडली कोई डिफॉगर नहीं है, वाइपर मौजूद है। और ये लाइटें जो एलईडी के साथ में है अच्छी लग रही है। हमने ऐसी ही लाइटें एलिवेट में भी देखी है और वहाँ भी बहुत कातिल लगती हैं। बिल्कुल सही कह रहा हूँ मैं, वैसे ही है यहाँ भी है। BRV की बैजिंग यहाँ मिलती है, नीचे यहाँ पर कैमरा मौजूद है, यहाँ पर मिलती है आपको होंडा की बैजिंग। सैडली यहाँ पर कोई i-VTEC जैसी बैजिंग नहीं देखने को मिल रही है, लेकिन पीछे पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं और जो ब्लैक क्लैडिंग है यहाँ पर उसमें डुअल टोन का इस्तेमाल किया गया क्लैडिंग में, और मेरे हिसाब से ये एक अच्छा ऑप्शन है। बूट स्पेस की भी अगर आपसे बात करूँ तो मैं सरप्राइज नहीं हूँ। यहाँ पर आप दो मीडियम साइज़ के सूटकेस रख सकते हैं। अगर आप सीट को थोड़ा सा कम रिक्लाइन करेंगे तो आसानी से जगह बन जाती है। आइदर आप एक मीडियम साइज सूटकेस और दो बैग आसानी से कैरी कर सकते हैं छोटे मोटे सामान के साथ में। नीचे भी थोड़ी सी जगह है कुछ पतला सामान रखने की, और जगह मौजूद नहीं। और अगर आप इन सीट्स को बुरी तरह फोल्ड कर देंगे तो ये काफ़ी अच्छी जगह यहाँ पर बन जाती है। उसके बाद आप काफ़ी सामान रख सकते हैं, लगभग ये 700 लीटर के आसपास होना चाहिए। डुअल स्टेज में है, मतलब यहाँ पर एक छोटा सामान रखने के बाद आप पूरा भर सकते हैं इसको करीबन 4 या 5 सूटकेसों के साथ में, इतनी जगह फिर बन जाती है। ये भी वेल कवर्ड है और मेरे हिसाब से इंडियन फैमिली को और चाहिए क्या, काम की जगह मिल जाए और अच्छा आपको स्पेस मिल जाए परिवार के लिए, बल्ले बल्ले हो जाती है। हम इतने में ही खुश हो जाते हैं। Honda BR-V के अगर इंजन ऑप्शन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको मिलता है 1.5 लीटर i-VTEC engine जो प्रोवाइड करता है 106 PS की पावर 141 Nm टॉर्क के साथ। इंडिया में अगर इसको दिया जाता है तो यह आएगा 121 PS की पावर के साथ और मिलेगा आपको 145 Nm का टॉर्क। और इस टॉर्क फिगर के साथ यह एक रियली काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाएगा। और मेरे हिसाब से ऐसे इंजन की हम इंडियंस को एक्चुअल में ज़रूरत है। ऊपर भी वेल कवर्ड है, engine layout neat and clean है। अफसोस की बात यह है कि होंडा अपने पार्ट्स को ओपन मार्केट में नहीं बेचता है। अगर वह भी बेचना शुरू कर दे तो होंडा के चाहने वालों के नंबर्स और बढ़ जाएंगे। मगर एक नुकसान होता है, होंडा फिर लॉन्ग लास्टिंग कार बनाने वाली कंपनी नहीं कहलाएगी। क्यों? क्योंकि आफ्टर मार्केट मैकेनिक कार का सत्यानाश करते हैं और ये बात होंडा को पता है, इसीलिए वह अपने पार्ट्स बाहर बेचती ही नहीं है। चलो आपको दिखाता हूँ भीतर से कैसी लगती है। BRV के अगर इंटीरियर में देखा जाए ध्यान से तो कुछ चीज़ें चौंकाएंगी। ये काफ़ी कुछ वैसा ही है जैसा भारतीय बाज़ार में एक कार ऑलरेडी होंडा दे रही है। इवन हमने इसे सेम सेटअप को डब्ल्यू आर वी जो नई आई है उसमें भी आपको दिखाया है। अगर आपसे मिस हो गया हो उसका वीडियो तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं कि 23 डब्ल्यू आर वी कैसी है और कितनी प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है भारतीय बाज़ार के लिए। प्लास्टिक क्वालिटी अच्छी है, वही सेम डिज़ाइन के एसी वेंट, वही सेम स्ट्रक्चर यहाँ भी है, बस कलर थीम थोड़ी बदली हुई है। यहाँ पर भी वही नए वाले एसी वेंट आ गए हैं। हाँ, बस प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पर भी सेवन इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है और उसका भी जो मुँह है थोड़ा इस साइड घुमा हुआ है। ये थोड़ा सा उठा के इस तरफ कर देते बहुत अच्छा हो जाता। यहाँ पर आपको इंस्ट्रूमेंट पैनल मिलता है 180 के स्पीड के लिए स्पीडोमीटर, इसके अलावा आठ हज़ार आर पी एम तक के लिए टैकोमीटर मौजूद है। बीच में एम आई डी है लगभग साढ़े तीन इंच चार इंच के आसपास की, जिसमें डिस्प्ले आया करता है फ्यूल एफिशिएंसी और गियर शिफ्ट के बारे में। यहाँ पर आपको CVT gearbox मिलता है जो सेवन स्पीड CVT है और यहाँ पर जगह की कोई कमी नहीं है, सीट्स कंफर्टेबल हैं और बोस्टिंग भी अच्छी है और मेरे हिसाब से सब कुछ अच्छा दिखता है एक कम कॉस्ट वाली 7-Seater के तौर पर। स्टीयरिंग जो है वह आपको नॉर्मल मिलती है, यहाँ पर कोई लेदर रैप्ड नहीं है। इस साइड आपको म्यूजिक सिस्टम के कंट्रोल्स मिलते हैं और इस साइड उसके ही कंट्रोल्स मिल जाते हैं। कोई क्रूज कंट्रोल का प्रोविज़न नहीं है यहाँ पर, जो थोड़ा मुझे चौंका रहा है। इवन पेडल शिफ्टर्स भी नहीं दे रखे गए हैं। इस साइड लाइट के बटन, इस साइड वाइपर के बटन मौजूद है। ओवरऑल मैं इस पूरे सिस्टम से खुश हूँ क्योंकि हेडरूम बड़ा ज़बरदस्त मिल रहा है। अगर डोर साइड पैनल की बात की जाए तो यहाँ पर चारों पावर विंडो के बटन, लॉक अनलॉक के ऑप्शंस, ओ आर वी एम के कंट्रोल्स भी मिल जाते हैं और बटन होल्डर भी मौजूद है, स्पीकर्स भी दे रखे गए हैं और यहाँ पर पुश स्टार्ट बटन मिलता है कार को स्टार्ट करने के लिए। इसके अलावा आपको ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ करने के ऑप्शन भी मिल जाते हैं, यानी ड्राइवर साइड भी अच्छा है। हालांकि ये सीट जो है उसे आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। नीचे आपको एक्सीलेटर, ब्रेक पेडल मिलते हैं, दोनों के बीच में अच्छा स्पेस भी है। सेकेंड रो में आना तो बहुत आसान है, यहाँ पर मुझे जगह की कमी नहीं लग रही है, नी रूम बहुत अच्छा है और ये एक्चुअल में तीन पैसेंजर्स के लिए है, बीच में भी एक पैसेंजर्स के लिए हेडरेस्ट दे रखे गए हैं और मुझे यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं लग रही है। हालांकि ये सीट फुल्ली बैकवर्ड है, अब और बैक नहीं जा सकती है। अगर हम इसे थोड़ा सी फॉरवर्ड कर लें तो भी यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि नी रूम फिर भी अच्छा खासा बना हुआ है। और अगर मैं लेग रूम की बात करूँ तो लेग रूम को भी लेकर मुझे कोई शिकायत नहीं है, अच्छा लेग रूम मिल रहा है, नी रूम तो है ही शानदार और हेड रूम को लेकर भी मुझे कोई बड़ी दिक्कत नहीं है। मेरे हिसाब से ये भी अच्छी जगह है। एसी वेंट यहीं पर मौजूद है जिन्हें आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, धीमा तेज़ कर सकते हैं, वो भी एक अच्छा ऑप्शन है। इसके अलावा सीट के रिक्लाइनिंग एंगल को भी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं और इतने रिक्लाइनिंग एंगल के साथ जर्नी करने में आपको मज़ा आएगा। ओवरऑल मैं कह सकता हूँ कि एक फैमिली 7-Seater SUV ये BRV को कहा जाता है, उस हिसाब से अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पर कंफर्टेबल जगह है और एक 12 वोल्ट सॉकेट दे रखा गया है। अफसोस कोई सी पोर्ट का तो लगता है प्रोविज़न नहीं है होंडा के पास, और ना ही वो यूएसबी पोर्ट देने में बिलीव कर रहा है इस सेगमेंट में। होने चाहिए थे, आजकल इंडियंस की ज़रूरत बढ़ गई है और BRV एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसे इंडियन पसंद कर सकते थे। मगर अफसोस की बात है, BRV को तब लॉन्च किया गया भारतीय बाज़ार में जब BRV जैसी कारों की डिमांड कम थी। अब जब डिमांड आ गई है तो ये कार डिसकंटिन्यू हो गई है। तो क्या कंपनी को दोबारा सोचना चाहिए BRV के बारे में? बताइएगा। तब तक चलते हैं पीछे की सीट देखने, क्योंकि वही तो असली थर्ड रो कहलाती है। थर्ड रो में आना कोई बड़ा ट्रिकी नहीं है, बड़ा आसान है, आप आराम से आ सकते हैं। यहाँ पर रीजनेबल नी रूम है, पैर आराम से मूव हो रहे हैं और मैंने इस सीट का रिक्लाइनिंग थोड़ा सा बैक कर लिया है। आप चाहे तो सीधे भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता नहीं कोई ज़रूरत है। इतने रिक्लाइनिंग इसका काफ़ी अच्छा है, ये उतना अच्छा कंफर्टेबल नहीं है। और अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा कम है, लेग रूम को लेके भी कोई बड़ी शिकायत नहीं है, वो भी है। एक कप होल्डर और यहाँ मोबाइल रखने की जगह है। अगर यूएसबी टाइप सी पोर्ट होते तो लोगों को मोबाइल खेलते हुए दो ढाई घंटे पार करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती, कम से कम इस सीट्स पर। वैसे भी इंडिया में आने वाली थर्ड रो कितनी काम की होती हैं, बोलेरो ऑनर्स से पूछ लीजिए। कंक्लूजन में एक बात तो आपको क्लियर कर दूं कि BRV इंडियन बाज़ार में शायद अभी नहीं आ रही है। हालांकि एलिवेट एक ऐसी कार है जिस पर कि 7-Seater को प्रपोज किया जा सकता है और उसको BRV जैसा नाम दिया जा सकता है, क्योंकि ऑलरेडी सी थ्री एयर क्रॉस के साथ ऐसा किया जा चुका है। तो हमें उम्मीद है हो सकता है होंडा इसे प्लान करे। आपकी क्या ओपिनियन है लिखिएगा नीचे कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करने में संकोच ना करें और नहीं पसंद आया तो डिसलाइक करने में भी संकोच मत कीजिएगा। देखते रहिए Ask carguru.